किसी भी पेड़ की जड़े जो होती है वो सबसे इंपोर्टेंट रोल प्ले करती है क्योंकि जितने भी न्यूट्रियंट्स है सॉयल में वो रूट्स के त्रूई पूरी ट्री में सपलाय होती है तो अगर यहां पर बात करते हैं सेब के पेड़ की अगर आपके सेब के पेड़ की जड़े हल्दी नहीं है तो वो पेड़ बहुत जल्दी खतम हो सकता है आपने देखा होगा कि जो main problem होती है apple orchard में जड़ो की वो है एक होगी root rot और नीमा टोट करके भी एक problem देखने के लिए मिलती है पर ज्यादा root rot हो गया और color rot भी देखने के लिए मिलता है इसकी वज़ा से पेड बहुत जल्दी नश्ट हो जाता है और proper growth और development नहीं हो पाती ड्रीकी तो इसके लिए drenching आप कर सकते हो कई मेरे apple orchard में ऐसे पेड है जो दो तीन साल से proper growth नहीं ले पा रहे है और उसमें नहीं पर formation हो रही है उसके लिए मैं हमेशा जड़े पहले चेक करता हूँ पूरा जो तना होता है उसे साफ करता हूँ और जड़े देखता हूँ कि कोई इसमें infection तो नहीं हुआ और फिर मैं करता हूँ ट्रेंचिंग पहले मैं जड़ देखता हूँ किसी भी पेड़ कि अगर उसमें growth नहीं हो रही है इस तरह से मैंने चारो तरफ इससे पहले साफ किया पूरी जड़े आप इस तरह से देख सकती इस तरह से निकाली मैंने और थोड़ी यहां से सणाम सी हो चुकी थी इसमें श मैं यूज कर रहा हूँ वो है डर्मेट फानी के साथ मैंने इसे मिक्स किया है मैं जो ड्रेंचिंग करता हूँ वो करता हूँ साल में दो बार एक करता हूँ मैं या मार्च या अपरेल के बीच में और एक करता हूँ आफटर हार्वेस्टिंग मार्च और अपरेल में मैं इ किसी भी insect को grow होने वह एक initial stage होती है तो अगे इनिशिल च्टेज होती यह, जो अगर निसकाיס, इंशिया सिर्फ, आपरण तो काफ़ी अच्छा तरीका होसकता है कारगर्ळ तरीका होसकता है तो अब मैं ड्रेंचिंग करने जा रहा हूं इस तरह से एड करना है यह आप यह देख़ेंगे जा थोड़ी देरी से ऐसे ही रखना है पूरा जब एब्सॉर्व हो जाएगा फिर उसके उपर दवारा से मिटी डाल दूँगा मैं और इसे पूरी तरह से एकदम कवर करनूँगा अच्छे से एब्सॉर्व हो चुका है यह जो डर्मेट वाला सल्यूशन मैंने डाला था अब इसे मैं कवर करने जा रहा हूं पूरी तरह से मैंने ये पेड ड्रेंचिंग के बाद अच्छे से कवर कर लिया है इसका तरना मिटी चारो तरफ से डाल दी है अच्छे से आप देख सकते हो तो इस तरह से मैं आम तोर पे अपने बगीचे में ड्रेंचिंग करता हूं अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो शेर कीजिए लाइक कीजिए धन्यवाद